उद्यानिकी विभाग के उप संचालक रहे शिवदत्त पांडे की दो करोड़ इकतीस लाख आठ हजार छह सौ इक्यावन रुपए की काली कमाई अब सरकार की हो गई है। जी हां, भ्रष्टाचार निवारण मामलों की अदालत द्वारा यह फैसला दिया गया है। कोर्ट ने उद्यानिकी विभाग में उप संचालक रहे विजयनगर निवासी शिवदत्त पांडे की काली कमाई को अब सरकार के कब्जे में दे दिया है, यानी ये संपत्ति अब सरकार ने राजसात कर ली है। कुल मिलाकर लोकायुक्त पुलिस द्वारा 11 जनवरी 2011 को उनके निवास पर छापा मारा गया था और इसके बाद 9 फरवरी 2016 को संपत्ति राजसात करने का आवेदन विशेष न्यायालय में पेश किया गया था। इस महाभ्रष्ट अधिकारी द्वारा सरकारी घोटाले करके इतनी अधिक संपत्ति बनाई गई थी, जिसका प्रतिशत 241 परसेंट बताया गया है। इस महाभ्रष्ट अधिकारी शिवदत्त पांडे की देवास इंडस्ट्रियल एरिया में 77 लाख की अल्केमिस्ट रेमेडीज दवा फैक्ट्री सांवेर के पास पितावली में 787 हेक्टेयर जमीन जिसकी कीमत 2.7373 लाख लाख है। सांवेर में ही डेयरी फार्म शेड इसकी कीमत इक्यावन लाख है। ग्राम बधाना में 2.160 हेक्टेयर कृषि भूमि, घर में मिली नकदी लगभग साढ़े तीन लाख रुपए और विभिन्न खातों पोस्ट ऑफिस में जमा पंद्रह लाख रुपए और इसके अलावा एफडी करीब साढ़े चार लाख। इस तरह से सारी संपत्ति अब सरकार की हो जाएगी। इससे महाभ्रष्ट अधिकारियों को यह सबक लेना चाहिए कि किसी भी दिन वे लोकायुक्त के हत्थे चढ़े और उनके यहाँ छापा पड़ा तो उनकी सारी काली कमाई सरकार के पास फिर से चली जाएगी, जो उन्होंने जनता से लूट लूट कर इकट्ठी की है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.